Hello everyone, this is Ram here and I welcome to you all to Ram Tech Classes YouTube channel. तो दोस्तों आज हम देखने वाले हैं एंगल सेक्शन का वेट कैसे कैलकुलेट किया जाता है। ठीक है, angle section in steel steel का एंगल का वेट कैसे कैलकुलेट करते हैं। हम यहाँ पर डिफरेंट स्टील सेक्शन का वेट आगे लेक्चरों में कैलकुलेट कैलकुलेट करने सीखने वाले हैं। ठीक है, जैसे विलिंग करते समय या डिफरेंट डिफरेंट चीज़ों का वेट कैलकुलेट करना हमें आना चाहिए। ठीक है, स्टील का वेट कैसे कैलकुलेट करते हैं, स्टील के अलग अलग सेक्शन का, I section का, सी सेक्शन का यानी चैनल सेक्शन का, एंगल सेक्शन का वेट कैसे कैलकुलेट करते हैं। ठीक है, तो आज हम देखने वाले हैं एंगल सेक्शन का वेट कैसे कैलकुलेट करते हैं। ठीक है, तो फर्स्टली जान हमको ये समझ लेना चाहिए कि एंगल एंगल अलग अलग साइज़ों के होते हैं, लेकिन कितने प्रकार के होते हैं। ठीक है, तो दो प्रकार के होते हैं। पहला तो इक्वल एंगल, ठीक है, दो प्रकार के होते हैं एंगल, एक होता है इक्वल एंगल सेक्शन, ठीक है, एक होता है अनइक्वल। जनरली हम जो यूज करते हैं वो इक्वल इक्वल एंगल ज़्यादा हम जनरल लाइफ में देखते हैं, मतलब यूज़ करते हैं। ठीक है, लेकिन अनइक्वल एंगल भी होता है। अनइक्वल एंगल मीन्स क्या होता है, जिसका कि दूसरा लेग किस शेप का होता है, एल शेप का होता है। ठीक है, एल शेप का होता है, जैसे हम बना के दिखाने वाले हैं। ठीक है, ये होता है एंगल, ठीक है, ये होता है एंगल जिसमें कि दो दो सेक्शन दो लेग होते हैं। लेग फर्स्ट हो गया मान लीजिए, और ये सेकंड लेग। अगर दोनों का दोनों का साइज, ठीक है, यानी दोनों एंगल का अगर साइज इक्वल है, ठीक है, तो उसे इक्वल एंगल बोलते हैं। अगर दोनों का डिफरेंट साइज है तो उसे अनइक्वल एंगल बोलते हैं। ठीक है, तो देख लेते हैं इसके एग्जाम्पल। तो दोस्तों यहाँ पर देख पा रहे हैं हम इक्वल एंगल, ठीक है, जहाँ पर कि देख रहे हैं कि दोनों एंगल का, यानी जैसे 20 20 3 का है, यानी कि एक एक एंगल 20 एम एम का है, दूसरा एंगल भी 20 एम एम का है, तीसरा और जो थिकनेस है 3 एम एम का है। ठीक है, आगे देख रहे हैं 70 एम एम का है, 70 एम एम यानी दोनों 70 70 एम एम के एंगल हैं और उसकी थिकनेस है जो 5 एम एम है। ठीक है, सेम प्रकार के आगे भी देख रहे हैं 20 20 और 4 एम एम का है। ठीक है, 70 70 6 एम एम का है, 25 25 4 एम एम का है, 70 70 10 एम एम का है, यानी कि दोनों एंगल है जो 70 70 एम एम का है और जो थिकनेस है वो 10 एम एम, यानी कि ये एग्जांपल है किसके, इक्वल एंगल की। ठीक है, ठीक है, जैसे और भी देख रहे हैं हम 40 40 4 एम एम के, 90 90 8 एम एम के, यानी डिफरेंट डिफरेंट साइज़ के। ठीक है, इनके ये हैं इक्वल एंगल। ठीक है, यानी कि जहाँ पर देख रहे हैं दोनों जो लेग हैं, ठीक है, यानी दोनों लेग्स हैं उनके क्या हैं, उनके जो साइज़ हैं वो सेम है। ठीक है, उनके साइज़ क्या है, सेम है।
इसी प्रकार हम देख रहे हैं यहाँ पर अनइक्वल एंगल, ठीक है, जिसमें कि देख रहे हैं एक आ, एक एंगल तीस एम एम का है, दूसरा बीस एम एम का और उसकी थिकनेस तीन एम एम की, ठीक है। सेम ऐसे नब्बे एम एम का, पैंसठ एम एम का, छः एम एम, यानी छः एम एम थिकनेस है, यानी कि जिसमें कि एक जो लेग है दूसरा लेग से, यानी दोनों का जो साइज़ है वो डिफरेंट डिफरेंट साइज़ का है। कंटिन्यूसली हम देख पा रहे हैं एग्जाम्पल में, ठीक है, कंटिन्यूसली डिफरेंट डिफरेंट टाइप के एग्जाम्पल देख पा रहे हैं। और भी देख लेते हैं, जैसे चालीस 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 साठ और आठ एम एम का, एक सौ पच्चीस पचहत्तर और दस एम एम का, यानी डिफरेंट डिफरेंट साइज़ के देख रहे हैं कंटिन्यूसली, ठीक है। ये यानी कि अनइक्वल एंगल भी होते हैं, ठीक है। तो हम यहाँ पर क्या कैलकुलेट करने जा रहे हैं, आज हम देखने वाले हैं, आज हम देखने जा रहे हैं, आज हम जो देखने जा रहे हैं एंगल, इक्वल एंगल का लेंथ कैसे कैलकुलेट करते हैं। जैसे इक्वल का करते हैं वैसे अनइक्वल का भी करेंगे, उसमें कोई दूसरा मेथड नहीं रहेगा, ठीक है। उसका जो साइज़ है hundred hundred into ten M M, यानी इक्वल एंगल है जिसमें एक लेग की लंबाई है हंड्रेड एम एम और दूसरे लेग की लंबाई भी हंड्रेड एम एम है और उसकी थिकनेस है टेन एम एम, ठीक है। उसकी जो थिकनेस है वो टेन एम एम और लंबाई इसकी रहेगी एक मीटर, यानी thousand M M, thousand M M इसकी क्या रहेगी, लंबाई रहेगी, ठीक है। हमको पता है इसमें डिफरेंट डिफरेंट साइज़ के बता दिए आपको एंगल के बारे में भी, ठीक है। तो ये है हंड्रेड हंड्रेड और टेन एम एम का, ठीक है, हंड्रेड हंड्रेड और टेन एम एम क्या है थिकनेस। देख पा रहे हैं यहाँ पर, जैसा कि हम देख पा रहे हैं कि ये हंड्रेड एम एम का है, ठीक है, ये हंड्रेड एम एम का है और दूसरा लेग भी हंड्रेड एम एम का है, ठीक है। अगर हम एक लेग की, इसमें हम एक लेग प्लस दूसरा लेग, फर्स्ट लेग का वॉल्यूम प्लस दूसरा लेग का वॉल्यूम यानी आयतन ज्ञात कर लें और डेंसिटी से मल्टीप्लाई करा दें तो क्या आ जाएगा, भार आ जाएगा, ठीक है, यानी वजन आ जाएगा। फार्मूला क्या होता है हमारा, फार्मूला होता है, फार्मूला होता है वेट यानी कि भार equal to volume into density, ठीक है। क्या होता है, वॉल्यूम इंटू डेंसिटी, यानी भार इक्वल टू आयतन गुणे घनत्व। क्या होता है, भार इक्वल टू यानी जो वजन कैलकुलेट करने वाले हैं वो क्या होता है, वॉल्यूम इंटू डेंसिटी होता है। क्या करेंगे हम, फर्स्टली फर्स्ट लेग का यानी एक लेग का वॉल्यूम ज्ञात करेंगे यानी आयतन ज्ञात कर लेंगे और फिर दूसरे लेग का आयतन ज्ञात कर लेंगे और डेंसिटी से मल्टीप्लाई करा देंगे तो हमारा कैलकुलेट हो जाएगा वेट, ठीक है। तो क्या करेंगे, वॉल्यूम ऑफ पहले एंगल का यानी फर्स्ट एंगल का, ठीक है, फर्स्ट सॉरी फर्स्ट लेग का यानी इस लेग का, तो क्या होगा, यानी इसकी लेंथ कितनी है, इसकी लेंथ है हंड्रेड एम एम, यानी क्या करेंगे, फर्स्टली सबको कैलकुलेट कर लेंगे, जो एम एम में दिया है उसको मीटर में क-, अ, अ, कर लेंगे, ठीक है। तो क्या दिया है, हंड्रेड एम एम दिया है, तो हंड्रेड अपान थाउजेंड, ठीक है, किसमें हो जाएगा, ये हो जाएगा, ये वैल्यू हो जाएगा, अ, मीटर में, ठीक है, इनटू जो थिकनेस है टेन एम एम है, यानी ten upon ten upon thousand into value जो लेंथ है, यानी कितना मीटर है, एक मीटर है, ठीक है, तो इंटू वन, यानी इसकी जो लंबाई है देख रहे हैं एक मीटर है, यानी कि ये एक लेग का भी हम आयतन ज्ञात कर रहे हैं, ठीक है, प्लस सेकंड लेग का, सेकंड लेग का क्या होगा, यहाँ पर हम टेन एम एम ये ले लिए हैं, ठीक है, ये हंड्रेड एम एम ले लिए हैं, तो इसमें से हंड्रेड एम एम में से पाँच दस एम एम कम हो जाएगा, क्योंकि इसकी थिकनेस इसमें पूरी एडजस्ट हो गई है, ठीक है। तो क्या लिखेंगे, नाइन्टी एम एम, ठीक है, टेन एम एम तो इसमें एडजस्ट हो गया, ninety upon thousand, ninety upon thousand into ten M M thickness है अपान थाउजेंड इंटू एक मीटर, ठीक है। अब दोनों के आयतन को जोड़ लेंगे, ठीक है, दोनों के आयतन को जोड़ लेंगे, ठीक है। तो देख लेते हैं, यहाँ पर वैल्यू पुट किए हैं, ठीक है, यहाँ पर वैल्यू पुट किए हैं, इसको मीटर में पुट कर दिए हैं, सभी वैल्यू को मीटर में पुट कर दिए हैं, ठीक है, सभी वैल्यू की को मीटर में पुट कर दिए हैं। और यहाँ पर हमें आयतन आ गया, यहाँ पर जो हमारा आयतन आ गया ज़ीरो पॉइंट कितना आ गया आयतन, zero point zero zero one nine metre cube, ठीक है, zero zero one nine metre cube आ गया आयतन, ठीक है। अब हम क्या करेंगे, घर, घनत्व से मल्टीप्लाई करा देंगे, वॉल्यूम को घनत्व से मल्टीप्लाई करा देंगे और क्या आ जाएगा, वेट कैलकुलेट हो जाएगा, ठीक है। डेंसिटी हमें पता है, घनत्व पता है कितना होता है, माइल्ड steel का होता है seven eight five zero K G per metre cube होता है, ठीक है। तो वेट is equal to, यहाँ पर वेट is equal to हो जाएगा वॉल्यूम यानी आयतन into density, weight into density, ठीक है। तो आयतन हमें पता है zero point zero zero one nine आ गया है, इंटू डेंसिटी पता है seven eight five zero K G per metre cube, ठीक है। दोनों को मल्टीप्लाई करा देंगे, आ जाएगा fourteen point nine one five K G, यानी एक मीटर में जो hundred into hundred into ten M M का साइज का एंगल है, इसका एक मीटर का, एक मीटर लेंथ का भार आएगा कितना, fourteen point nine one five K G आ जाएगा, ठीक है।
आगे हम लेक्चर्स में, आगे हम क्लासेस में देखने वाले हैं अलग अलग साइज़ों के एंगल steel के, सॉरी, steel के अलग अलग सेक्शन के, यानी अलग अलग सेक्शन के आ, का वेट कैसे कैलकुलेट किया जाता है। जैसे कि जैसे कि प्लेट का कैसे वेट करते हैं, कैलकुलेट करते हैं, सर्कुलर हार हालो सर्कुलर पाइप का कैसे वजन देखते हैं, कैलकुलेट करते हैं, ठीक है। I section का कैसे कैलकुलेट करते हैं वजन, चैनल सेक्शन का कैसे करते हैं, एल सेक्शन का यानी एंगल सेक्शन का हमने देख लिया है, ठीक है। अगर इसमें कोई कन्फ्यूज़न हो तो कमेंट करके हमें बता सकते हैं। आ, आ, मैं आ, आपके पूरे कन्फ्यू आपके कन्फ्यूज़न को दूर करने की कोशिश करूँगा, ठीक है। और मतलब डिफरेंट डिफरेंट साइज़ों का हम steel के वेट को कैलकुलेट करना सिखाएंगे, ठीक है। आज के लिए बस इतना ही, धन्यवाद, thank you.